लेडीज को आपने कहते सुना ही होगा कि शाम होते ही उनके पाउ में संसना हट के साथ पेंच शुरू हो जाता है इस sensation और पेंच के पीछे सारा खेल iron deficiency का है इसक्रिन पर double tap करके इस restless leg syndrome बीमारी के बारे में समझो हर 10 में से 1% अपनी लाइफ में restless leg syndrome को face करता है इसमें आपके पाउ में current दोड़ता हुआ लगने के साथ अचानक से खुजली तेज पेन और रात में नीन नहीं आती है इससे आपको पाउ हिलाने और दबाने का मन करता है लेकिन आपको बता दू कि RLS legs से जुड़ा हुआ syndrome है ही नहीं ये brain से जुड़ा है यानी neurological disorder है pregnant ladies में iron deficiency के चलते RLS होना काफी common है लेकिन रात के समय normal human body में iron level fluctuate होता है इससे आपके brain में iron level कम होने से brain में मौझूद neurotransmitters जो muscles movements को control के signals बेशते हैं ये सही से काम नहीं करते हैं और इससे RLS condition generate होने से आपके पाउ में current जैसा sensation और pain feel होता है इससे आपको इस तरह से अपने पाउ हिलाने और दबाने की अर्ज होती है अगर आपके पैर में कभी current सा दोड़ता है तो आप छुटकारा पाने के लिए क्या करते हो comments में बताओ अगर आप भी ऐसी 3D videos बनाना सीखना चाते हो तो pin comment में दिये गए link पर click करो